प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ पंजाब में जो हुआ वो शायद आजाद भारत में किसी भी प्रधानमंत्री के साथ नहीं हुआ। सड़क पर कुछ प्रदर्शनकारियों ने उनके काफिले को 15 से 20 मिनट तक रोके रखा और अब हुआ ये था कि पीएम, आपको बता दें, कल सुबह साढ़े दस बजे भटिंडा एयरपोर्ट पहुंच गए थे। उसके बाद उन्हें नेशनल मार्टियर्स मेमोरियल पर माल्यार्पण करना था और फिर जनसभा को संबोधित करने उन्हें जाना था। लेकिन पहले खराब मौसम की वजह से उनके कार्यक्रम में देरी हुई और फिर जब सड़क मार्ग से जाने का फैसला हुआ तो प्रदर्शनकारियों ने दोपहर दो बजे के करीब उनका काफिला रोक लिया। ऐसे में सवाल कई हैं क्योंकि प्रधानमंत्री की गाड़ी के एकदम करीब कई लोग पहुंच गए थे। ये लोग कौन थे, क्यों पहुंचे थे, क्या उनका मकसद था और वो प्रधानमंत्री की गाड़ी तक कैसे पहुंच सके, ये सबसे बड़ा यहां पर सवाल है। ये मामला कितना गंभीर है इसे आप घटना के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्रतिक्रिया से समझ सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक प्रधानमंत्री जब भटिंडा एयरपोर्ट वापस लौटे तो वहां अफसरों से उन्होंने कहा कि मैं एयरपोर्ट जिंदा लौट पाया, अपने सीएम को थैंक यू कहना। हालांकि अब आपको बता दें कि पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष और केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने पंजाब में प्रधानमंत्री की सुरक्षा में हुई चूक के लिए पंजाब की सरकार को ही जिम्मेदार बताते हुए कहा है कि भारतीय लोकतंत्र के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ। और ऐसे में ये तस्वीरें भी आप देख सकते हैं, ये वहीं की तस्वीरें हैं जहां पर 15 मिनट और 20 मिनट तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का काफिला रुका रहा, खड़ा रहा। और ऐसे में अब भी कई सवाल हैं जिनके जवाब तलाशने की कोशिश हो रही है कि आखिर प्रधानमंत्री के काफिले को किसने रोकने की कोशिश की और सुरक्षा में चूक हो कैसे गई।